हार्ट हमारे शरीर का एक बेहद महत्वपूर्ण अंग है और इसकी सेहत के प्रति हमें जागरूक रहने की जरूरत है। हाल के दिनों में कम उम्र के लोगों में भी हार्ट अटैक की समस्या आने लगी है। यही कारण है कि दिल के स्वास्थ्य के प्रति लोग सतर्क करने के लिए हर साल 29 सितंबर को वर्ल्ड हार्ट डे मनाया जाता है। इसी उपलक्ष्य में किंग्सवे अस्पताल द्वारा कार्यक्रम का आयोजन किया गया था, जिसका जायजा लिया है हमारी संवाददाता क्षितिजा देशमुख ने। आइए डालते हैं एक नजर।
29 सितंबर ये विश्व हार्ट दिन के रूप में मनाया जाता है और इसका महत्व ये है कि विश्व में जो जागरूकता हो, हृदय के प्रति जागरूकता हो, क्योंकि हृदय ये अपने शरीर का एक मुख्य अंग है। और उसी के चलते हम बातचीत करेंगे किंग्सवे अस्पताल के डॉक्टर प्रकाश खेतान इनसे कि आज जिस तरह से यहाँ पे कार्यक्रम का आयोजन किया गया था, क्या बताओगे सर?
आज वर्ल्ड हार्ट डे है। यह वर्ल्ड हार्ट फेडरेशन का उपक्रम है और इसका मुख्य उद्देश्य है कि हार्ट डिसीज़ और कार्डियोवैस्कुलर डिसीज़ यह एक बहुत बड़ा कारण है लोगों की मौत होने का पूरे विश्व में। और इन बीमारियों से हम कैसे बचें, अपने हार्ट को कैसे स्वस्थ रखें, इसके बारे में लोगों में जागरूकता फैलाने के लिए यह वर्ल्ड हार्ट डे सेलिब्रेट किया जाता है। और हम किंग्सवे हॉस्पिटल में आज ये वर्ल्ड हार्ट डे सेलिब्रेट कर रहे हैं। हम इसे सेलिब्रेट करने के लिए इसलिए उत्सुक है क्योंकि हमारे अस्पताल में हार्ट से होने वाले सभी बीमारियों के इलाज की सुविधाएं हैं। हम बच्चों की पीडियाट्रिक कार्डियक सर्जरी कर रहे हैं, बच्चों के पीडियाट्रिक कार्डियक इंटरवेंशन कर रहे हैं। उसी तरह वयस्क लोगों के angiography, angioplasty, pacemaker implantation, bypass surgery, इन सभी चीज़ों की हमारे अस्पताल में सुविधा उपलब्ध है। और यह सभी इलाज हमारे यहाँ क्वालिफाइड और स्पेशलिस्ट डॉक्टरों के द्वारा किया जा रहा है। और शीघ्र ही हमने यह तय किया है कि हम यहाँ पर हार्ट का प्रत्यारोपण, हार्ट ट्रांसप्लांट भी शुरू करने वाले हैं।
हार्ट ट्रांसप्लांटेशन प्लेट जो है वो कब से सुविधा मिलने वाली है यहाँ के नागरिकों को? हम तो देखते हैं कि जहाँ वहाँ अभी ऑर्गन डोनेट का जो है ट्रेंड चल रहा है, इस बारे में क्या जन जागृति की जाएगी आपकी ओर से?
किंग्सवे अस्पताल में ऑलरेडी किडनी प्रत्यारोपण की लाइसेंसिंग हो चुकी है, लीवर प्रत्यारोपण की लाइसेंसिंग हो चुकी है। हम ऑलरेडी किडनी ट्रांसप्लांट कर शुरू हो चुके हैं यहाँ पे और शीघ्र ही हम लीवर ट्रांसप्लांट भी करने वाले हैं। उसी तरह हमारे यहाँ हार्ट और लंग ट्रांसप्लांटेशन के लिए जो लाइसेंस लगता है उसकी प्रक्रिया करीब करीब परिपूर्ण हो चुकी है और हम शीघ्र ही महाराष्ट्र सरकार द्वारा हार्ट और लंग ट्रांसप्लांट के लिए लाइसेंस मिल जाएगा और जैसे ही हम लाइसेंस मिलता है हम हार्ट प्रत्यारोपण इस अस्पताल में और लंग प्रत्यारोपण दोनों भी इस अस्पताल में शुरू करेंगे।
आज विश्व हृदय दिवस है, उसके अवसर पर क्या आप नागरिकों को एक संदेश देना चाहोगे कि कैसे अपने हृदय को सुरक्षित रखा जाए, हेल्दी रखा जाए, क्या बताओगे?
हृदय को सुरक्षित रखने के सबसे जो मुख्य उपाय है कि एक है गुड लाइफस्टाइल। अगर आपका लाइफस्टाइल अच्छा है, खान पान अच्छा है, तो आपको हृदय की बीमारी से बचाव हो सकता है। दूसरा है आपको फिज़िकली एक्टिव रहना है। जितने आप फिज़िकली एक्टिव रहेंगे उतना आपका हार्ट मजबूत रहेगा, हार्ट एक्टिव रहेगा और आपको हार्ट की बीमारियों से बचाएगा। और तीसरा है कि व्यसनों से बचे। व्यसनों से खास करके हमारा जो स्मोकिंग है, स्मोकिंग सबसे बड़ा व्यसन है जो हार्ट को प्रॉब्लम दे सकता है। उसी तरह किसी भी तरह का तंबाकू का सेवन भी हार्ट को नुकसान कर सकता है। तीसरा है हम जीवन में जो स्ट्रेस लेते हैं, स्ट्रेस भी किसी न किसी तरह से हमारे शरीर को अफेक्ट करता है, हार्ट को अफेक्ट करता है। तो हम जितना ज़रूरी है उतना ही स्ट्रेस लें, ज़्यादा स्ट्रेस ना लें, अपने लाइफस्टाइल अच्छी रखें, खान पान अच्छा रखें। आप रोज़ 45 मिनट कम से कम चलें और अपने आप अपने हृदय को सुरक्षित रखें। ये मेरा संदेश है आज इस वर्ल्ड हार्ट डे के दिन सभी आम जनता के लिए।
किंग्सवे अस्पताल के डॉक्टर शैलेंद्र गांजेवार हमारे साथ हैं, उनसे हम जानेंगे। आज विश्व हृदय दिवस है, उस अवसर पर आज जो प्रोग्राम का आयोजन किया गया था, क्या बताना चाहोगे दर्शकों को? आज हृदय दिवस है, किस तरह से अपने हृदय की केयर की जाए हेल्दी रखने के लिए, क्या बताओगे?
नमस्कार। आज वर्ल्ड हार्ट डे है। हम जानते हैं कि पूरे विश्व में नंबर 1 कॉज ऑफ डेथ अभी भी हार्ट अटैक ही है। इतने सारे अस्पताल अवेलेबल है, इतने सारे डॉक्टर्स अवेलेबल है, फिर भी जो नंबर 1 कॉज ऑफ डेथ अभी भी हार्ट अटैक है। तो ये हम लोग अवेयरनेस पब्लिक में करना चाहते हैं कि आपको अपने हार्ट का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है। एक विशिष्ट उम्र के बाद, जैसे 40 की उम्र होने के बाद, आपने हर साल कोलेस्ट्रॉल की जांच, शुगर की जांच, ECG, echocardiography, ये रूटीन जांचें आपने करवानी चाहिए। ट्रेडमिल टेस्ट एक होता है, वो 2 साल में एक बार आपने करवाना चाहिए। और कोई भी आपको सिम्टम्स अनजाना के होते हैं, जैसे चलने पे सांस फूल जाना, छाती में हेवीपन आना, भारीपन आना, तो आप ज़रूर डॉक्टर को दिखा के ECG, एको, TMT सारी जांच करवाइए। ज़रूरत पड़े तो एंजियोग्राफी करवाइए। एंजियोग्राफी में ज़रूरी नहीं कि हर ब्लॉकेज को एंजियोप्लास्टी की ज़रूरत पड़ती है या बाईपास की ज़रूरत पड़ती है। 70% तक के ब्लॉकेज हम लोग दवाइयों से ट्रीट कर सकते हैं। मोर देन 70% ब्लॉकेज रहेंगे तो उसके लिए कुछ एंजियोप्लास्टी कर सकते हैं।
आज इस वर्ल्ड हार्ट डे के उपलक्ष्य में हमने आईवस FFR machine का लॉन्च किया है। ये फिलिप्स की इंट्रासर्ट 5 मशीन जो है वो पूरे सेंट्रल इंडिया में फर्स्ट इंस्टॉलेशन है। ये काफ़ी एडवांस टेक्नोलॉजी है। FFR हमको ये बताता है कि आपको एंजियोप्लास्टी की ज़रूरत है कि नहीं है, और आईवस हमको ये बताता है कि एंजियोप्लास्टी कैसे करनी चाहिए, कौन सा स्टेंट लगना चाहिए, कितने प्रेशर पे हमने स्टेंट को फुलाना चाहिए ताकि जो आपका स्टेंट है वो काफ़ी सालों तक चलता रहे और स्टेंट में रीब्लॉकेज आने के चांसेस नलीफाई हो जाए। तो मैं आज इस विश्व दिवस पर, जागतिक हृदय रोग विश्व दिवस पर ये कहना चाहूँगा कि आप अपने हार्ट की जांच करवाइए रेगुलरली, और कोई भी आपको डाउट्स है तो एडवांस जांचें करवा के उसकी ट्रीटमेंट करवाइए। घबराइए नहीं, बहुत सेफ प्रोसीजर्स है। एंजियोग्राफी, एंजियोप्लास्टी आज के डेट में 99% सक्सेस है उसका। तो complication rates are very less and long term results are very good. So don't get afraid of angioplasty bypass surgeries. Whenever scientifically आपको एडवाइस किया है कि ये करना चाहिए तो इसे डरिए मत और लेटेस्ट टेक्नोलॉजी अपना के आप ये करवा लीजिए। धन्यवाद।
बिल्कुल, आपने बहुत अच्छी सलाह जो है हमारे दर्शकों को दी है। हमने देखा है कि अभी इंडिया में जो है 40 की उम्र के जो लोग हैं, 35 से 40, उन्हें ज़्यादातर हार्ट अटैक आता है और corona के बाद हमने देखा कि कई लोगों को हार्ट अटैक से उनकी मृत्यु हुई है। क्या कारण है, क्यों अपने इंडिया में जो है इतना प्रमाण बढ़ गया है, इसके पीछे का क्या रीज़न है?
मैडम, बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा आपने। हम लोग देखते हैं कि all over the world heart attack आने की उम्र जो है वो अराउंड 55 ईयर्स एंड अबव है, लेकिन हम इंडिया में देखते हैं कि 40-45 की उम्र में हार्ट अटैक आ रहे हैं। इसका कारण, जो सबसे मुख्य कारण हम लोग कह सकते हैं वो है टोबैको, तंबाकू या खर्रा। तो युवा वर्ग में जो ये फैशन आजकल आया है तंबाकू और खर्रा खाने का, उससे काफ़ी युवा लोग इससे पीड़ित हो रहे हैं। सेकेंडली, कोविड होने के बाद तो प्रॉब्लम बढ़ गई है, क्योंकि हम जानते हैं कि कोविड ये प्रोथ्रोम्बोटिक स्टेज है। कोविड में खून की गुठलियाँ बन जाती है हार्ट की वेसल्स में, ब्रेन की वेसल्स में, इसलिए पेशेंट्स को हार्ट अटैक, ब्रेन स्ट्रोक के प्रमाण बढ़ गए हैं। तो मैं ये कहना चाहूँगा स्पेशली अपने युवा वर्ग को, आप अपने हार्ट की बहुत सेफ्टी बरतिए। कोई भी एडिक्शंस है जैसे टोबैको, खर्रा, अल्कोहल, इसे दूर रहिए। और स्पेशली जिनको कोविड हुआ है उन्हें तो ये सब चीज़ करना बहुत ज़रूरी है। कोविड का वैक्सीनेशन भी करवा लीजिए, क्योंकि वो आपके फ्यूचर कोविड को प्रिवेंट करना बहुत ज़रूरी है। और कोई भी आपकी प्रॉब्लम्स आती है तो एडवांस टेक्नोलॉजी से जांच करवा के उसका ट्रीटमेंट करवाइए।
हाँ, वर्ल्ड हार्ट डे पे हम ये अवेयरनेस कर रहे हैं कि हमें हमारे दिल से दोस्ती करनी चाहिए, because हमारा हार्ट ही हमारा इंजन होता है। हमारे हार्ट की ज़िम्मेदारी हमको लेना है, उसके स्वास्थ्य की ज़िम्मेदारी लेना है। जैसे कि आप अगर अपने गाड़ी की ज़िम्मेदारी लेते हैं कि गाड़ी को आप मेंटेन करते हो, उसको अच्छे से चलाते हो, वो ख़राब नहीं होना चाहिए, क्योंकि अपने फैमिली को पीछे बिठा के उसको लेकर चलते हो और कभी पंचर हो जाए तो तकलीफ़ होगी, ये समझ के उसको मेंटेन करने की जो ज़िम्मेदारी आपकी होती है, वैसे आपके शरीर की, मुख्य करके आपके हार्ट की ज़िम्मेदारी आपको लेनी होगी। आपके गले के नीचे क्या उतरना चाहिए आपको डिसाइड करना है। मैं आज ये नहीं बताऊंगा कि आप ये खाओ या ये नहीं खाओ, लेकिन आपको पता है कि पिज़्ज़ा या बर्गर अच्छा है या फल फ्रूट अच्छे हैं। आपको ये पता रहना चाहिए कि सुबह में देर तक सोते रहना अच्छा है कि सुबह उठ के मॉर्निंग वॉक करना अच्छा है। ये आपको पता रहना चाहिए कि आपको हेल्दी एक्सरसाइज करनी है या सेडेंटरी लाइफस्टाइल यूज़ करना है। आपको ये पता रहना चाहिए कि तंबाकू आपको छोड़ना है या खाना है। ये आपको खुद को क्वेश्चन पूछना है। आज मैं ये नहीं बताऊंगा कि क्या करना चाहिए।
विश्व हृदय दिवस पर हमें किंग्सवे अस्पताल के डॉक्टरों ने एक ही संदेश दिया है कि बुरी व्यसनों से दूर रहिए और हेल्दी लाइफस्टाइल अपनाइए। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ मैं क्षितिजा देशमुख, BCN news, Nagpur.
Studio.